kisi ki devrani kisi ki bahu.
घर के सारे मर्द नौकरी से घर आने वाले हैं, पर इस महारानी का अब तक डिनर नहीं बना। अरे बनेगा भी क्यों, फोन से फुर्सत मिले तब ना।
माँ जी, अब क्यों हर समय कीर्तन करती रहती हैं घर में? पहले थोड़ा देख लिया करो तब बोला करो।
बहू मैं कोई अंधी नहीं हूँ, मैं सब कुछ देख कर ही बोलती हूँ। जब मेरी जिम्मेदारी थी ना तो मैं अपने टाइम पर सूरज उगने से पहले और सूरज के डूबने से पहले खाना बनाकर तैयार रख देती थी। हर एक तुझे देखो।
माँ जी, क्योंकि आपके समय में फोन का जमाना नहीं था। मुझे थोड़ा टाइम अपने फोन को भी देना पड़ता है। और आप चिंता मत करो, जो भी बचा कुचा खाना है वो इस घर के मर्द के आने से पहले तैयार हो जाएगा। इतना बोलकर पूजा अपने काम में लग जाती है। बेचारी उषा की तो बोलती ही बंद हो जाती है। समय यूं ही बीतता है, पर ना तो पूजा सुधरती है और ना ही पूजा की सास। अब इसी तरह से हर चीज़ को लेकर दोनों सास बहू में हमेशा यूं ही लड़ाई होती। ऐसे ही एक दिन उषा अपने छोटे बेटे अनुराग के लिए रिश्ता देख रही होती है। तभी उषा काव्या नाम की एक लड़की की फोटो दिखाकर पूजा को ताना मारते हुए कहती है,
सही कहा था पंडित जी ने, लड़की सच में बहुत संस्कारी है, चेहरे से कितनी मासूम और भोली है। अब तो मैं इसे ही अपने घर की बहू बनाऊंगी। इस बार बहू मेरी पसंद की आएगी जो मेरी सुनेगी।
मैं तो शुरू से ही जानती थी माँ जी, आप मुझसे इसीलिए नफरत करती है ना क्योंकि मैं आपकी पसंद की नहीं हूँ। मुझे पापा जी ने जो पसंद किया था। क्यों, सही कहा ना?
सही कहा बहू, अगर मुझे पता होता कि इन्होंने तुझे पसंद किया है तो मैं अपने बेटे की शादी तुझसे हरगिज नहीं करवाती। पर अब तू देखना, मेरी पसंद की बहू जब इस घर में आएगी तो कैसे इस घर में शांति और खुशियां लाएगी।
हाँ हाँ, क्यों नहीं, देखती हूँ मैं भी आपकी पसंद की बहू इस घर में आकर कौन सा तीर मारती है। उषा अपने बेटे अनुराग के लिए काव्या को पसंद कर लेती है। अब इसी तरह से कुछ दिन बीत जाते हैं और उषा काव्या की शादी अनुराग से करवा देती है। शादी होने के बाद जब काव्या अपने ससुराल आती है तो वो देखती है कि उसकी जेठानी और उसकी सास बिना किसी बात पर हर समय आपस में चूहे बिल्ली की तरह लड़ रहे हैं। हे भगवान, ये घर है या जंग का मैदान? इस घर में मैं जब से आई हूँ तब से इन सास बहू की लड़ाई ही देख रही हूँ। मुझे तो कोई कुछ बता ही नहीं रहा कि मैं क्या करूँ।
मुझसे
क्यों पूछ रहे हो माँ जी कि आपकी दवाई कहाँ रखी है? आप तो अपनी पसंद की बहू लेकर आ गई है ना घर में, तो अपनी बहू को ही बोलो ना आपकी दवाई ढूंढ कर दे।
मुझे पता है बहू, तू चाहती है कि मैं जल्द से जल्द मर जाऊं, इसीलिए तूने मेरी दवाई जानबूझकर छुपाई है। मेरी प्यारी बहू मुझे दवाई ढूंढ कर दे देती अगर उसे पता होता कि तूने मेरी दवाई कहाँ छुपा रखी है।
नहीं माँ जी, ऐसा कुछ भी नहीं है। भला आपकी दवाई छुपाकर मुझे क्या मिलेगा?
मेरे मरने से तुझे खुशी मिलेगी।
माँ जी, मरने के बाद भी आप कहाँ मेरा पीछा छोड़ने वाली हैं? आप तो भूत बनकर ही बैठेंगी मेरी पीठ पर, विक्रम बैताल की तरह।
बस कीजिए ना दीदी, माँ ने दवाई नहीं ली है इसलिए उन्हें गुस्सा आ रहा है। मैं ढूंढ लेती हूँ, आप कमरे में आराम कर लीजिए और मुझे बता दीजिए क्या करना है। माँ जी आप भी शांत हो जाइए। कई बार ना गुस्से में सामने रखी चीज़ भी नहीं मिलती, जैसे आपकी आंखों के सामने आपकी दवाई रखी हुई है पर आपको नहीं दिख रही।
इतना बोलकर काव्या पास में रखी दवाई उठाकर अपनी सास को दे देती है। दवाई अपनी आंखों के सामने देखकर उषा के तो बोलती ही बंद हो जाती है, पर पूजा को फिर से बोलने का मौका मिल जाता है। अब क्या हुआ माँ जी, बोलती बंद हो गई? अरे फिर से चिल्लाइए ना कि आपको मारने के लिए मैंने आपकी दवाई छुपा दी है। उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। दोनों सास बहू के बीच की लड़ाई देखकर काव्या परेशान हो जाती है और उन दोनों की लड़ाई खत्म करने के लिए काव्या अपनी जिठानी को रसोई घर में ले जाती है, जहां वो अपनी जिठानी को ठंडा पानी पिलाकर उससे कहती है,
दीदी इतना गुस्सा सेहत के लिए अच्छा नहीं होता। आप ये ठंडा पानी पियो और मुझे काम बताओ, मैं सारे काम कर दूंगी, बस आप शांत रहा करो।
मेरा शांत रहना माँ जी को पसंद नहीं है ना, इसीलिए तो वो बार बार मुझे परेशान करती हैं। उन्हें क्या लगता है कि मैं पुराने जमाने की बहू हूँ जो हर समय उनकी खरी खोटी सुनती रहूंगी।
इन दोनों को ही समझाना बहुत मुश्किल है। अब मुझे ही कुछ करना पड़ेगा ताकि मेरी जेठानी और सास के बीच की लड़ाई खत्म हो सके।
काव्या अब सोच लेती है कि वो ऐसा करेगी ताकि उसकी जिठानी और सास के बीच की लड़ाई खत्म हो सके और उन दोनों का प्यार सामने आ सके, और इसीलिए काव्या जल्दी जल्दी खाना बनाकर रख देती है और अपनी सास से कहती है,
माँ जी आज कुछ है क्या, या इस घर के सारे मर्द घर जल्दी आने वाले हैं? अरे क्या हुआ काव्या बहू, तू ऐसा क्यों कह रही है? बोलना पड़ेगा ना माँ जी, आप तो कहती थी कि दीदी नौ बजे से पहले खाना नहीं बनाती, पर आज तो दीदी ने सात बजे ही सारा खाना बनाकर रख दिया। मैंने खुद देखा है उन्हें, वो अकेले घर के सारे काम कितनी जल्दी और ठंडे दिमाग से कर लेती है।
जरूर सूरज पश्चिम दिशा से उगा होगा, वरना वो कमबख्त मजाल है कि मेरा कहा कभी मान ले। अरे जो मैं कहूँ ना वो उसका ठीक उल्टा करती है, और ठंडा दिमाग उसका <laughs> कभी हो ही नहीं सकता। अरे वो पैदा ही गर्म दिमाग लेकर हुई थी।
हो सकता है माँ जी आप सच कह रही हो, पर मैंने जो देखा वो मैंने आपको बता दिया। खैर मेरे पास तो कोई काम है नहीं, सारा काम तो दीदी ही कर देती है, तो मैं अपने कमरे में थोड़ी देर आराम करने जा रही हूँ।
अब काव्या अपनी सास के पास से अपनी जिठानी के कमरे में जाती है और अपनी जिठानी से झूठ कहती है,
जो भी कहो दीदी, माँ जी ना आपसे बहुत प्यार करती हैं।
माँ जी और मुझसे प्यार हो ही नहीं सकता, मैं मान ही नहीं सकती।
क्यों नहीं हो सकता दीदी? माँ जी जो फ़ोन पर बात कर रही थी ना, वो सब।
अच्छा जाने दो, शायद मैंने गलत सुना होगा, मैं चलती हूँ।
अरे अरे बताती तो जाओ, क्या सुना था? माँ जी किससे क्या बात कर रही थी मेरे बारे में? हो ना हो पक्का मेरी बुराई कर रही होंगी।
नहीं दीदी, आप बिल्कुल गलत समझ रही हैं। आज जब मैं माँ जी के कमरे में किसी काम से जा रही थी तो मैंने अपने कानों से सुना, वो ना आपकी बहुत तारीफ़ कर रही थी और कह रही थी कि आ, मेरी बहू बहुत अच्छी है, सुबह चार बजे उठकर घर का सारा काम कर देती है, सुबह के सूरज उगने से पहले और शाम में सूरज ढलने से पहले तो खाना बनाकर रख भी देती है, और आप ना हो तो ये घर चले ही ना एक पल के लिए। सच कहूँ ना तो मुझे तो जलन भी हो गई, क्योंकि माँ जी सिर्फ आपकी तारीफ ही किए जा रही थी।
क्या सच में माँ जी मेरी तारीफ कर रही थी? मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा।
मुझे भी विश्वास नहीं हुआ, पर मैंने खुद अपने कानों से सुना है। अगर आपको यकीन ना हो तो किसी दिन बीमार होने का नाटक कर लेना, फिर देखना कैसे माँ जी आपकी फिक्र में डूबी मिलेगी आपको।
पूजा को अपनी देवरानी की बातों पर विश्वास तो नहीं होता और इसलिए जानबूझकर वो अपने पैरों में पट्टी बांध लेती है और अपनी सास के सामने पैर टूटने का नाटक करने लगती है। हे भगवान, मेरा पैर तोड़ने से तो अच्छा तो मुझे उठा ही लेता। ना रात में लाइट जाती, ना मैं बाथरूम में फिसल कर गिरती <laughs> और ना ही मेरा पैर टूटता। क्या करूं मैं?
नाच न जाने आंगन टेढ़ा, अपनी गलती मत मानना। अरे नींद में चलने की बीमारी है तुझे, अब पैर ही टूटेगा ना आंख बंद करके चलेगी तो।
मैं गलत थी माँ जी, पर शुक्रिया मुझे सही साबित करने के लिए। इतना बोलकर पूजा वहां से नाटक करते हुए चली जाती है और उषा को समझ में नहीं आता कि पूजा ने ऐसा क्यों कहा। तभी वहां काव्या आती है और अपनी सास के हाथ में कुछ दवाइयाँ रखकर कहती है,
माँ जी, ऐसी हालत में भी दीदी घर का काम कर रही है और आप ऐसी हालत में उन्हें ताना देगी तो उन्हें तो बुरा लगेगा ही ना, इसलिए जाकर उन्हें अपने हाथों से दवाई दे दीजिए। क्या पता उन्हें अच्छा लगे और ठीक होने के बाद वो आपके हिसाब से चले।
बहू करती तो वैसे कुछ भी नहीं है, दिल तो नहीं कर रहा मेरा उसके पास जाने का, पर तू अब इतने प्यार से कह रही है तो चली जाती हूँ।
काव्या के कहने पर उषा अपने हाथों से पूजा को दवाई देने के लिए जाती है। पहली बार अपनी सास को अपना ख्याल रखता देख पूजा को बहुत अच्छा लगता है और उसे विश्वास हो जाता है कि उसकी सास उससे बहुत प्यार करती है। इसलिए पूजा बहुत जल्द पैर टूटने का नाटक भी खत्म कर देती है और धीरे-धीरे खुद को बदलने की कोशिश करती है, क्योंकि अब उसे विश्वास हो गया था कि उसकी सास को उसकी बहुत फिक्र है। इस तरह से काव्या दोनों सास बहू के बीच की लड़ाई खत्म करने में कामयाब हो जाती है।